टेंथ मतलब Hello everyone, this is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके class 10 के बोर्ड एग्जाम के बारे में। आधा साल हमारा बीत चुका है। सवाल ये बनता है कि भैया ये जो आधा साल हमारे पास बचा है, इस आधे साल में वो जो गोल हम लेके बैठे थे 95%, 98%, क्या वो इस आधे साल में लाना पॉसिबल है? आंसर इज यस, पॉसिबल है। शर्त ये रहेगी कि ये जो गोल तुम लेके बैठे हो, ये जो मोटिव तुम लेके बैठे हो कि भैया इस साल 95 लेके आऊंगा, इस साल 98% लेके आऊंगी, इस गोल पे ना टिके रहना है, डटे रहना है। पांच साल हो गए मेरे को ऑनलाइन एजुकेशन में। पांच साल में मैंने एक चीज देखी है, हर एक टॉपर में जो कॉमन होती है वो है ये माइंडसेट। उनके दिमाग में क्लियर है शुरुआत से ही कि भैया इस साल ना 95 लेके आने हैं। वो जो पर्चा तुमने लगा रखा है ना स्टडी टेबल के सामने कि 95 लेके आना है, 98% लेके आना है, वो पर्चा वो फाड़ते नहीं है। चाहे कितना ही बैकलॉग आ जाए, कितनी परेशानी आए, वो उस पर टिके रहते हैं और वही बच्चे एंड में जाके फोड़ के आते हैं। तो सारा का सारा गेम है मेरी जान माइंडसेट का। ये माइंडसेट को क्लियर रख कि लेके आना है तो लेके आना है, फर्क नहीं पड़ता इस साल 90, तुम्हारे पिछले साल 60 आए थे, उससे पिछले साल तुम्हारे 70 आए थे, उससे पिछले साल तुम्हारे 80 आए थे, फर्क नहीं पड़ता पिछले क्लासेस में क्या था, इस साल तू लेके आएगा। कमेंट कर दे नीचे, उस जोश के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करना है कि हाँ भैया इस साल 95 लेके आऊंगा, हाँ भैया इस साल 98% लेके आऊंगी, नीचे कमेंट आ जाना चाहिए। इसी जोश के साथ हम आगे वाली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दूसरी चीज, पहला हो गया माइंडसेट, दूसरी चीज होती है ट्रस्ट। ये जो भैया तुम्हारे सामने खड़ा है, लास्ट ईयर हमने सीबीएसई की रैंक 1 पढ़ा रखी है, उससे पहले हमने ऐसे ऐसे बच्चे पढ़ा रखे हैं जो बच्चे कुछ भी नहीं थे, वो बच्चे टॉपर बन के आए हैं। तो ये ट्रस्ट जो होता है ना, ये जरूरी है। इतने बच्चे जो हैं लास्ट में 5 साल मैंने पढ़ा रखे हैं, मेरे को पता है कैसे आप एक अच्छा स्कोर लेके आ सकते हो। वही सारा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। टेंथ में मैंने 95% स्कोर रखे हैं। जो तुम इंजीनियरिंग कॉलेज सोचते हो दुनिया के बेस्ट हैं, उससे मैंने बीटेक खत्म कर रखी है। मैं इसलिए नहीं बता रहा हूं कि यार मेरे को अपने बारे शान शौकत बढ़ानी, नहीं, मैं इसलिए बता रहा हूं जिससे तुम सामने वाले पे ट्रस्ट कर सकोगे। हाँ यार ये भैया जो बता रहे होंगे बिल्कुल सही बता रहे होंगे, लकीर मान के उसको फॉलो कर लेना। तुम्हारे टेंथ में जितना तुम सोच रहे हो ना उससे बहुत तगड़े नंबर आने वाले हैं। ये बुक्स तुम देख रहे हो, मैं यहाँ पे उठा भी नहीं पाऊंगा, इतनी सारी बुक्स हैं। ये सारी आपकी class 10th की बुक्स हैं। सारी जितनी भी शॉप पे मैं गया, जितनी भी अवेलेबल है इस समय मार्केट में बुक, वो सारी मैंने ले रखी है, सारी मैंने देख रखी है, कौन सी बेस्ट है वो आपको बताने वाला हूं। आप मेरे से पूछते रहते हो भैया यार कौन सी बुक यूज करें, क्या आप कोई बुक नहीं निकाल रहे हो? मेरा ओपिनियन इसमें अलग है यार, थोड़ा सा बाकी लोग निकाल रहे हो अलग बात है। मेरा ओपिनियन ये है, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझा दूं, ध्यान से समझना। रॉयल एनफील्ड है, रॉयल एनफील्ड क्या बनाती है? बाइक बनाती है। रॉयल एनफील्ड की बाइक में टायर किसके लगे होते हैं? एमआरएफ के, सी एट के होते हैं। रॉयल एनफील्ड भी सोचे मैं खुद के टायर बनाती हूं, तो ना वो बाइक बना पाएगी ना वो टायर बना पाएगी। सेम चीज मेरे साथ है, मैं यार एक टीचर हूं, मैं एक मास्टर हूं, मैं मैथ्स पढ़ाना जानता हूं, मैं मैथ्स को बहुत अच्छा पढ़ाना जानता हूं, और मेरा कोशिश ये रहती है कि कैसे उसको और अच्छा करा जा सके। मेरा बुक बनाने फोर्टे नहीं है। जैसे रॉयल एनफील्ड जो है उसका टायर बनाना फोर्टे नहीं है, उसको नहीं आता टायर बनाना, इसी तरह से मेरे को भी बुक बनानी अभी नहीं आती है।
रॉयल एनफील्ड ने सोचा मार्केट में बेस्ट किसके टायर है, एमआरएफ के, वो ले लिए। तो मैंने भी ये सोचा मार्केट में कौन सी बेस्ट बुक है आपके लिए, वो सारी बुक्स मैंने एक बार पढ़ ली हैं, जो इनमें से बेस्ट होगी वहां पे आपको बिल्कुल ऑनेस्टली बता रहा हूं। तो इसलिए ट्रस्ट बहुत जरूरी है, जो भी बताऊंगा वो ऐसी बताऊंगा कि कम रिसोर्सेज में बेस्ट आउटपुट तुम लेके आओगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? शुरुआत करते हैं आज की शानदार वीडियो की। सबसे पहली चीज है, कुछ बच्चों के हाफ ईयरली आ रहे होंगे तो बच्चे पूछ रहे थे भैया हाफ ईयरली में क्या करा जाए। मेरी जान देख, हाफ ईयरली जो है उसके नंबर तेरे फाइनल बोर्ड एग्जाम में नहीं लगते हैं। तो अगर तेरी अभी भी इतनी अच्छी तैयारी नहीं है तो मात्र दो काम कर ले, एक तो जो सिलेबस आ रहा है उसकी वन शॉट वीडियो देख ले और उसकी एनसीईआरटी कर ले, बस इतना करके हाफ ईयरली दे आओ। उसके बाद जो है ये जो स्ट्रेटेजी मैं बता रहा हूं उसको फॉलो कर लेना। हाफ ईयरली के लिए आराम आराम से बस पास होने लायक करके आ जाओ। अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसने अभी तक कुछ शुरू नहीं करा है, वन शॉट देखो, एनसीईआरटी देखो, काम खत्म, जाके एग्जाम दे आओ, बहुत अच्छा हो जाएगा। अब शुरुआत करते हैं हम आज की इस शानदार वीडियो की कि भैया अब से पढ़ के हम कैसे एक बेहतरीन स्कोर लेके आ सकते हैं। सबसे पहली चीज है minimum resources maximum output. Resources जो है ना भरने नहीं है। जो बुक्स तुम सोच रहे हो कि भैया मैं ये भी ले लूंगा वो भी ले लूंगा, वो सारी बुक्स मैंने ले रखी हैं। तो तुम्हारा काम नहीं है इतने सारे पैसे खर्च करना, जाके सौ बुक लेके आना। एक बुक लो, बेस्ट लो और उसी को पूरे साल फॉलो करो। मैंने जितनी बुक्स देखी हैं, जितने ब्रांड तुम सोचोगे, जितने तुम पब्लिकेशन सोचोगे, सारी पब्लिकेशन मेरे पास है। मेरे को सबसे बेस्ट लगी है वो है ओसवाल बुक्स की। लास्ट ईयर भी मैंने इनका नाम लिया था, मैंने बुक्स देखी थी, इस साल भी मैंने सारी बुक्स देखी है। मेरे को जो सबसे बेस्ट कंटेंट लगा है वो लगा है ओसवाल बुक्स का, O S W double A L. Confusion के लिए इसलिए मैं बता रहा हूं। इनकी जो बुक्स हैं इसमें हर एक चीज इन्होंने इंक्लूड कर रखी है, Question Banks हो गए इनके, हर एक बुक में बेस्ट चीजें हैं। तो अगर अभी आप शुरू करने वाले हो और आप सोच रहे हो कि यार मेरे को एक बुक लेनी है, तो आप ओसवाल बुक्स की जाके ले सकते हो। आंख बंद करके जाओ, चाहे स्टेशनरी पे चले जाओ, ऑनलाइन लेना है मैं लिंक दे दूंगा। पॉइंट इज लेके पूरा अच्छे से करना है। क्या स्ट्रेटेजी रहेगी उस पर हम आगे बढ़ते हैं। स्ट्रेटेजी फॉर साइंस, और अच्छे से हम बुक्स के बारे में आगे भी डिस्कस करेंगे। पहले हम स्ट्रेटेजी लेते हैं मैथ्स की। तो मैथ्स में हमारी क्या स्ट्रेटेजी होनी है ध्यान से सुनना। सबसे पहली चीज जो है जो तुम्हें दिमाग में रखनी है वो है कि हम शुरुआत करेंगे बहुत आसान चैप्टर से। कभी भी ये मत सोचो कि मैं सबसे भारी चैप्टर ले लेता हूं, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम ले लेता हूं, मैं ट्रिग्नोमेट्री ले लेता हूं, मैं भैया ट्रायंगल्स उठा लेता हूं। सबसे आसान चैप्टर जो तुम्हें लगता है उसको उठाओ, उसको पहले खत्म करो। उससे क्या होगा, वो जो लिस्ट है ना तुम्हारे सामने, उस लिस्ट में से जब चैप्टर खत्म होने शुरू होंगे तो तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ यार चीजें खत्म हो रही हैं, हाँ यार चीजें खत्म हो रही है, मेरे को यार जोश आ रहा है, चैप्टर खत्म होए जा रहे हैं। तो वो जोश के साथ हम आगे बढ़ेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहली चीज जो होती है वो होती है कि आपको सबसे पहले सबसे आसान चैप्टर्स उठाने हैं। तो सबसे पहले सबसे आसान चैप्टर उठाएंगे, उसको कवर करेंगे। फिर उससे जो थोड़े से आ, क्या कहते हैं आसान होते हैं वो वाले उठाएंगे। फिर उसके बाद जो मीडियम वाले चैप्टर है वो उठाएंगे। डिफिकल्ट कुछ नहीं होता इस दुनिया में, सब चीज मीडियम तक है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो इसलिए शुरुआत करेंगे आसान चैप्टर से। Probability, statistics, real numbers, polynomials, pair of linear equation, बहुत आसान से चैप्टर हैं, उठा के खत्म कर देंगे। जब वो उठा के खत्म करेंगे फिर हम आगे बढ़ेंगे कि चलो यार अब थोड़ा सा ऊपर वाला चैप्टर उठा लें, एपी उठा लेते हैं, क्वाड्रेटिक उठा लेते हैं। फिर उसके बाद थोड़ा और ऊपर वाला चैप्टर ट्रायंगल उठा लेते हैं, सरफेस एरिया उठा लेते हैं, ट्रिग्नोमेट्री उठा लेते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? स्ट्रेटेजी क्या रहेगी टॉपर्स की, वो ध्यान से सुनना। सबसे पहली चीज है कि हमें एक वन शॉट वीडियो देखनी है। वन शॉट वीडियो के लिए आप जा सकते हो चैनल पे, यूट्यूब पे आप जाओगे, यूट्यूब पे जाके आप सर्च करोगे मैथ्स बाय Shobhit Nirwan. आ जा यार, कहां गया? हाँ, मैथ्स बाय Shobhit Nirwan तुम सर्च करोगे, मैथ्स बाय Shobhit Nirwan, ठीक है। इस चैनल पे तुम जाओगे, चैनल पे जाके जाना लाइव वाले सेक्शन पे, लाइव वाले सेक्शन पे जाओगे, हर एक चैप्टर की, हर एक चैप्टर की वन शॉट वीडियो आपको दे रखी है, उसको जाके आप उसको देख सकते हो। उससे क्या होगा, आपका चैप्टर का पूरा ओवरव्यू हो जाएगा। चैप्टर का ओवरव्यू होते ही आपका जो दूसरा काम है वो है एनसीईआरटी को साइड बाय साइड करना। वन शॉट वीडियो देखो, साथ साथ में एनसीईआरटी करो। बच्चे क्या करते हैं, बहुत बड़ी गलती है, बहुत बड़ा ब्लंडर ये करते हैं, पहले सोचेंगे आराम से तसल्ली से बैठ के वन शॉट वीडियो देख लेता हूं, बाद में एनसीईआरटी कर लूंगा। बहुत गलत स्टेप है। जैसे जैसे वन शॉट वीडियो सामने लगा रखी है, एनसीईआरटी साथ में खोल लो, जो जो टॉपिक खत्म हो रहे हैं उसके साथ साथ में उसकी एनसीईआरटी खत्म करनी है। इससे क्या होगा, आप एक्टिवली चीजें कर रहे हो तो नींद भी नहीं आएगी। वरना क्या सोचते हैं, पढ़े रहे पढ़े रहे पढ़े रहे, वन शॉट खत्म हो रही है, इससे पहले तुम ही खत्म हो गए, मतलब सो गए, वो वाला खत्म नहीं, तो मतलब वन शॉट खत्म हो रही है उससे पहले तुम ही सो गए। तो पॉइंट इज कि तुम वन शॉट साथ साथ में देख रहे हो, उसके साथ साथ में एनसीईआरटी करो। इसलिए मैंने लिखा है साइड बाय साइड आपको एनसीईआरटी कवर करनी है। तीसरा स्टेप, बच्चे सोचते हैं कि भैया मैंने ना चैप्टर नंबर वन जो है वो साल के शुरुआत में करा था, रियल नंबर मैंने बहुत शुरू में करा था, अब मैं भूलना शुरू कर रहा हूं, इसके लिए क्या करा जाए, रिवीजन कैसे करी जाती है मैथ्स में, उसका सबसे बेस्ट तरीका है अटेम्प्ट रैंडम टेन क्वेश्चंस। ये मेरे को लास्ट ईयर टॉपर्स ने बताया था, बहुत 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 बढ़िया तरीका है। तो तुमने वन शॉट देखा, एनसीईआरटी कवर करी, इससे तुम्हारा चैप्टर क्लियर हो गया। अब तुम्हें चैप्टर की रिवीजन करनी है, मान लो एक दो महीने बीत गए, अब तुम्हें चैप्टर की रिवीजन करनी है। चैप्टर की रिवीजन के लिए सबसे बढ़िया होता है, जैसे मान लो ये तुम्हारा क्वेश्चन बैंक है, तुमने ओसवाल के क्वेश्चन बैंक ले रखे हैं, क्वेश्चन बैंक उठाए, क्वेश्चन बैंक उठा के तुमने चैप्टर नंबर वन उठाया, ठीक है, चैप्टर नंबर वन उठा के उसके रैंडमली कोई भी दस सवाल उठा लो, रैंडमली कि भाई पांचवा, दसवां, आठवां, चौदहवां और सत्रहवां सवाल जो है वो मैं कर रहा हूं। तो ये रैंडमली पांच छह सवाल उठाए, वो रैंडमली पांच छह सवाल उठा के कर लिए। अगर उसमें कोई दिक्कत आ रही है तो उसका सॉल्यूशन देख लिया। ऐसे ही रैंडमली हर एक दिन दस दस सवाल उठा के करने लग जाओ, तुम्हारा जो है ना हर एक सिलेबस बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। ये टॉपर्स करते थे कि भाई हर रात को उन्होंने दस सवाल उठा लिए कि भाई पांच चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, पांच चैप्टर में से हर चैप्टर में से दो दो रैंडम सवाल उठा लिए, दो दो रैंडम सवाल उठा के कर लिए। इससे क्या होगा, चैप्टर भी रिवाइज होता रहेगा, सवाल भी प्रैक्टिस होते रहेंगे, सवाल प्रैक्टिस होते रहे तो क्या होगा, हर एक चीज हमारे दिमाग में बैठी रहेगी। क्या बात समझ में आ गई? तो इसलिए Question Banks जो होते हैं सबसे ज्यादा जरूरी होते हैं। मैं ये नहीं बताऊंगा कि तुम ये बुक भी ले लो वो बुक भी ले लो, नहीं, एक लो उसको अच्छे से करो। तो एक ले लिया, उसके रैंडमली दस दस सवाल उठाएंगे, जितने चैप्टर हो गए, मान लो पांच चैप्टर कंप्लीट हो गए, पांच चैप्टर के दो दो सवाल उठाए, दस सवाल हो गए, उनको रैंडमली रोज करना है। दस सवाल एक दिन उठाए, रात को कर लिए, अगली रात को कोई भी रैंडम दस सवाल उठाए कर लिए, अगली रात को कोई भी रैंडम दस सवाल उठाए कर लिए। फिर उसके बाद क्या होगा, एक मिस्टेक नोटबुक आपको अभी से बना के रखनी है। क्या होता है भैया मिस्टेक नोटबुक, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, सिर्फ टॉपर्स करते हैं। क्या हो गया, एक दस रुपए की नोटबुक ले लो, रैंडमली तुम दस सवाल कर रहे हो, उसमें से कोई ऐसा सवाल है जो तुम्हें लग रहा है यार ये बार बार मैं भूलता हूं, ये वाला कॉन्सेप्ट है मैं बार बार भूलता हूं, इस तरह का सवाल हमेशा मेरे दिमाग में खराब होता है, हमेशा मेरे दिमाग में जाके बैठता नहीं है, उस सवाल को इस दस रुपए वाली कॉपी में लिख लो।
फिर आगे तुमने दस सवाल करे, उनमें से एक दो सवाल तुम्हें ऐसे लग रहे हैं, दो थोड़े डिफिकल्ट हैं, थोड़े से ऐसे जिसमें दिमाग खराब होता है, इस कॉपी में लिख लिए। ये कॉपी आपको एग्जाम टाइम में काम आएगी। एग्जाम टाइम में आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप सारे सवाल करोगे, सारी एनसीईआरटी करोगे, नहीं, उस समय सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट सवाल करोगे, वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल आपने लिख रखे हैं। इसे कहते हैं स्मार्ट वर्क। क्या बात समझ में आ रही है? तो इस तरह से आप मैथ्स का जो पूरा सिलेबस है उसको अच्छे से कर सकते हो। कम चीजें बता रहा हूं क्योंकि इतनी कम चीजों में भी बहुत तगड़ा स्कोर आता है, बच्चे लेके आए हैं। आखिरी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे हम, जब एग्जाम का टाइम आएगा हर चीज और अच्छे से हो जाएगी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आगे हम बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम बेस्ट साइंस स्ट्रेटेजी के लिए। तो हमारी जो साइंस की स्ट्रेटेजी है, अगर हम उसकी बात करें तो साइंस स्ट्रेटेजी में हमें दिमाग में जो रखना है वो वही है, पहले हमें वन शॉट वीडियो देखनी है। वन शॉट वीडियो आप किसी भी टीचर की देख सकते हो, जिससे आपको अच्छा लग रहा है उससे जाके देख सकते हो। ये नहीं बोल रहा मैं कि मेरे साथ जो जुड़े हुए हैं सिर्फ उनके देखो, अगर आपको और कोई अच्छा लगता है देखो। पॉइंट इज आपके नंबर आने चाहिए, पहली प्रायोरिटी आपके नंबर, उसके बाद हमारे व्यूज वगैरह। तो पहली चीज होती है कि आपको एक वन शॉट लेक्चर देखना है। वन शॉट लेक्चर देख लिया, उससे क्या हो गया, आपको चैप्टर का ओवरव्यू हो गया कि हाँ यार इस चैप्टर में क्या क्या चीजें हैं। दूसरी चीज जो कभी स्किप नहीं करनी है वो है एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन रीड करना। सबसे बड़ा ब्लंडर बच्चे ये करते हैं, सोचते हैं वन शॉट वीडियो देख ली हो गया काम। ना ना ना, एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन रीड करो, क्योंकि उसमें से उठ के डायरेक्टली सवाल आ जाते हैं। एनसीईआरटी की एक्टिविटीज से उठ के भैया डायरेक्टली सवाल आ जाते हैं। पर भैया मेरे को तो एक्टिविटी समझ में नहीं आती है, पता नहीं क्या लिखा हुआ है, देख मेरे जान तेरे लिए सही कर रखा है। एनसीईआरटी की एक्टिविटी की बुकलेट बना रखी है, हर एक एक्टिविटी को, ये गलत तरीके से लिखी होती है ना, पता नहीं क्या समझ में भी नहीं आती, इसको मैंने बहुत आसान भाषा में लिख रखा है। ये पूरे के पूरे यूट्यूब में सबसे पहली बार मैं लेके आया था। हर एक एक्टिविटी को, जितनी भी एक्टिविटी है उनको मैंने आसान भाषा में लिख रखा है। हर एक एक्टिविटी को मैंने आसान भाषा में लिख रखा है, जितनी भी आपकी सारे के सारे चैप्टर की एक्टिविटीज को आसान भाषा में लिख रखा है। तो अगर आपको एनसीईआरटी की रीडिंग में एक्टिविटी में परेशानी आती है, ये बुकलेट है, नीचे डाउनलोड का लिंक दे दूंगा, फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, ड्राइव का लिंक है। आगे बढ़े अगर हम, तो पहली चीज हो गई आपकी वन शॉट वीडियो, दूसरी चीज होगी आपकी एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन रीड करना है, ठीक है, साइड बाय साइड आपको एक्सटेंसिव नोट्स बनाने हैं। दिक्कत क्या आती है सबसे बड़ी बच्चों की, वो ये होती है कि बच्चे क्या करते हैं, एक बार वन शॉट वीडियो देखते हैं, दो महीने बाद वापस से उस वन शॉट को देखते हैं, फिर चार महीने बाद वापस से उस वन शॉट को देखते हैं। अरे भाई तू एक ही चीज को बार बार देख रहा है, क्या फायदा हुआ तेरा देखने का? तो पॉइंट इज, अगर आप एक बार इस वीडियो को देख रहे हो, अगर एक बार आप एक वन शॉट वीडियो को देख रहे हो, तो एनसीईआरटी जब रीड कर रहे हो उसके बाद, उसके बाद साथ साथ में एक्सटेंसिव नोट्स बना लो। एक्सटेंसिव का मतलब होता है कि उसमें सब चीज लिखी हुई है, उसके बाद आपको वापस से लेक्चर देखने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि तुम टाइम वेस्ट कर रहे हो बार बार एक ही चीज को देख रहे हो। तो, तो वीडियो देखी, एनसीईआरटी पढ़ी, एनसीईआरटी के साथ साथ आपने एक्सटेंसिव नोट्स बना लिए। भैया एक्सटेंसिव नोट्स बनाते कैसे हैं, मेरे को नहीं आता, मैंने कहा वो भी तेरे लिए हेल्प कर रखी है। तेरे को सारे के सारे चैप्टर के जो नोट्स हैं, बेस्ट नोट्स जो आपको यूट्यूब पे मिलेंगे वो मैंने दे रखे हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उससे जाके डाउनलोड कर सकते हो। इससे आपको आइडिया पड़ जाएगा कि बेस्ट नोट्स कैसे बनाते हैं। तो बाद में आपका काम क्या रहेगा, बार बार वन शॉट वीडियो मत देखो, एक बार देख ली बहुत है। अब आप नोट्स से अच्छे से रिवीजन करोगे, जब भी रिवीजन करोगे नोट्स से रिवीजन करोगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो दूसरी चीज हो गई आपकी साइड बाय साइड आपको एक्सटेंसिव नोट्स बनाने हैं। तीसरी चीज, एनसीईआरटी की इंटेक्स्ट और एक्सरसाइज क्वेश्चन कभी मत भूलना, कभी भी मत भूलना। बच्चे सोचते हैं हमने भैया बीस बुक ले ली है, पहले ये बीस बुक कर लेता हूं उसके बाद मैं एनसीईआरटी उठाऊंगा। ना ना ना, एनसीईआरटी के जो बीच बीच में क्वेश्चंस होते हैं, चैप्टर के बीच बीच में एनसीईआरटी के एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन होते हैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, वो डायरेक्टली उठ के आपके एग्जाम में आ जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। आप क्योंकि 100 बुक्स अलग कर रहे हो, एनसीईआरटी का उठ के आ गया। तो पहली प्रायोरिटी है एनसीईआरटी का हर एक क्वेश्चन आपको घोट के पी जाना है, आपके दिमाग में हर एक क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए। समझ गए? वन शॉट वीडियो देखी, एनसीईआरटी पढ़ी, एनसीईआरटी के साथ साथ आपने नोट्स बनाए और एनसीईआरटी के क्वेश्चंस कर लिए। अब लास्ट में जो है उसके साथ आप ये कर सकते हो कि भाई जैसे मैंने आपको मैथ्स में बताया 10 क्वेश्चन उठाए, 10 क्वेश्चन उठा के आपकी साइंस, साइंस वाली कहाँ गई इनकी, हाँ ये रही, तो साइंस वाली उठा के, साइंस वाली की उठा के आप क्या कर सकते हो, साइंस वाली उठा के उसमें से जो रैंडमली 10-10 क्वेश्चन आप कंप्लीट कर सकते हो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये पॉइंट हो गया आपका साइंस का। बच्चे ये सोचते हैं कि भैया साइंस में ना फिजिक्स एक बहुत टफ चीज लगती है, फिजिक्स भैया समझ में नहीं आती है, फिजिक्स के भैया क्वेश्चन नहीं सॉल्व होते हैं। देख मेरी जान, फिजिक्स के क्वेश्चन जो है ना class 10th का मैं तुम्हें एक हैक बताता हूं। फिजिक्स के जो क्वेश्चंस हैं, फिजिक्स के क्वेश्चंस एक ही तरह के बार बार पूछे जाते हैं। तो सबसे बढ़िया स्मार्ट तरीका यह है कि ये जो क्वेश्चन बैंक तुम ले रहे हो इसमें एक तरह के 10 क्वेश्चंस उठाओ, उनको सॉल्व करो। कि भाई एक इस फॉर्मूले के 10 क्वेश्चन है कर लिए, दूसरे फॉर्मूले के ये 10 टाइप के क्वेश्चन है कर लिए, तीसरे फॉर्मूले के ये 10 टाइप के क्वेश्चन है कर लिए। आप देखोगे 5-6 टाइप के क्वेश्चन हैं। इसे कहते हैं स्मार्ट वर्क। थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करो मेरी जान, बहुत आसान लगेगी फिजिक्स आपको class 10th की। इलेवन ट्वेल्थ की अलग लेवल की होती है। पॉइंट इज अभी हम 10th में हैं, तो 10th में जो है अलग अलग टाइप के 10-10 क्वेश्चंस कर लो, आपकी फिजिक्स बहुत अच्छी हो जाएगी। हम दिक्कत ये होती है हमारे साथ कि हम क्या करते हैं, कभी एक क्वेश्चन कर रहे हैं, कभी दूसरा कर रहे हैं, फिर हम कंफ्यूज होते हैं, यार पता नहीं क्या हो रहा है। एक टाइप के 10 करो, फिर दूसरे टाइप के 10 करो, फिर तीसरे टाइप के 10 करो। इससे क्या होगा, आपको वो फिजिक्स के हर एक क्वेश्चन, हर एक फॉर्मूले के रिलेटेड सवाल जो है वो समझ में आ जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम, आगे हम बढ़ेंगे अब एसएसटी की महा स्ट्रेटेजी की तरफ। तो एसएसटी की जो हमारी स्ट्रेटेजी है, एसएसटी की स्ट्रेटेजी की तरफ हम चलें तो एसएसटी में भी वही चीज है जो साइंस में है। सबसे पहली चीज आपको वन शॉट वीडियो देखनी है। वन शॉट आपको पता है किसकी बेहतरीन है इस पूरे यूट्यूब में, यूट्यूब छोड़ो पूरी इंडिया में किसकी बेहतरीन है, आप नाम लेने की जरूरत नहीं है, ले लेता हूं चलो, दिगराज सर की बेहतरीन है। तो आपको सबसे पहला काम है वन शॉट वीडियो देखनी है। वन शॉट वीडियो में उनकी मैक्सिमम चीजें होती है, मैं आपको सिर्फ वो वो चीजें बता रहा हूं उसके साथ जो नेसेसरी है। एनसीईआरटी को एक स्टोरी की तरह पढ़ना, एनसीईआरटी को स्टोरी की तरह पढ़ोगे तो वो चैप्टर दिमाग में रिमाइंड रहेगा। चीजें वो नहीं दिमाग में रहती हैं जो रटते हो, चीजें वो दिमाग में रहती हैं लॉन्ग टर्म जो आपको स्टोरी की तरह समझ में आती हैं। भैया स्टोरी की तरह कैसे पढ़े, मैंने कहा देख मेरी जान, एसएसटी की मैंने क्या रखी है, TIMELINE बना रखी है, HISTORY की TIMELINE बना रखी है, ये पूरी स्टोरी की तरह बना रखी है। जैसे पहला चैप्टर है, चैप्टर का ओवरव्यू, फिर हर एक चीज स्टोरी के हिसाब से, हर एक चीज स्टोरी में, और साथ साथ में आपके इंपॉर्टेंट मैंने डेट्स वगैरह भी लिख रखी हैं। तो बच्चों को जिनको दिक्कत आती है डेट रिमेंबर करने में, डेट याद करने में, वो भी आप ये वाली बुकलेट से अच्छे से कर सकते हो। HISTORY के हर एक चैप्टर की मैंने कर रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आगे चीज, दूसरी चीज होगी समझ में। तीसरी चीज, आंसर को पॉइंट्स में लिखना है। जो मैंने एसएसटी के नोट्स भी दे रखे हैं, उन एसएसटी के नोट्स में आप जाके देखोगे, जैसे ये तो एनसीईआरटी बुकलेट है, एनसीईआरटी के बीच बीच में से जो क्वेश्चन होते हैं वो भी मैंने आपको दे रखे हैं। हर एक पेज के ऊपर मैंने क्वेश्चन लिख रखा है, हर एक पेज के ऊपर क्वेश्चन लिख रखा है, ये भी आप यूज कर सकते हो। पॉइंट इज, आंसर्स आपको पॉइंट्स में लिखने हैं।
पैराग्राफ मत लिखो, पॉइंट में याद करो, पॉइंट में लिखो। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जो आपको एसएसटी में याद रखनी है। जब भी आंसर याद करो पॉइंट में याद करो और उसको पॉइंट में लिखे आओ, उसी के नंबर होते हैं। चौथी चीज, read as much questions as you can. And SST में दिक्कत ये आती है बच्चों को कि भैया इतने सारे टाइप के क्वेश्चंस है कैसे करेंगे, भैया इतने सारे क्वेश्चंस है कैसे याद होंगे। रटना, रटना नहीं होता कभी भी। मान लो आपने क्वेश्चन बैंक ले रखा है, ठीक है, आपने क्वेश्चन बैंक ले रखा है, उस वाल का उठाया, उसमें से आपने मान लो पहला नंबर चैप्टर आपने कर रखा है, पहले नंबर चैप्टर के आपने सारे क्वेश्चंस पढ़ने शुरू करे। भाई आपने पहला क्वेश्चन पढ़ा, पहले क्वेश्चन पढ़ते ही आपने आंख बंद कर ली, सोचा इसमें मैं क्या लिख सकता हूं, क्या लिख सकती हूं, क्या लिख सकता हूं, क्या लिख सकती हूं, क्या लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं, लिखा, सोच लिया एक बार दिमाग में, फिर देखो इन्होंने क्या लिखा हुआ है, अगर कुछ एक्स्ट्रा चीज लिख रखी है तो उसे याद कर लो, फिर दूसरे क्वेश्चन पे बढ़ो। इस तरह से आपको मैंने बोल रखा है कि read as much questions as you can. जितने ज्यादा आप क्वेश्चंस रीड करोगे और उसको अपने दिमाग में सोचोगे, दूसरा क्वेश्चन पढ़ा, दिमाग में सोचा क्या लिख सकता हूं, वेरीफाई करा, तीसरा क्वेश्चन पढ़ा, दिमाग में सोचा क्या लिख सकता हूं, वेरीफाई करा। इससे क्या होगा, मैक्सिमम क्वेश्चंस आप पढ़ लोगे, आप देखोगे भाई एक ही तरह के क्वेश्चन है, मैं घुमा फिरा के पूछ रखा है। तो इसलिए क्वेश्चन बैंक जरूरी होते हैं आपके एसएसटी में। हर एक चीज के मैंने आपको बताया है कि मैथ्स में क्वेश्चन बैंक क्यों जरूरी है। मैथ्स में आप रैंडमली दस क्वेश्चन करना क्वेश्चन बैंक से उठा के। साइंस में क्यों जरूरी है, साइंस में आपको फिजिक्स में बहुत काम आएगा, केमिस्ट्री में बहुत काम आएगा, रिएक्शंस में, फिजिक्स में बहुत काम आएगा एक टाइप के क्वेश्चंस के लिए। एसएसटी में आपके क्वेश्चन बैंक कहां काम आएंगे, एसएसटी में आपके क्वेश्चन बैंक काम आएंगे बहुत सारे क्वेश्चंस को रीड करने में। क्वेश्चन रीड करो, सोचो, वेरीफाई करो, क्वेश्चन रीड करो, सोचो, वेरीफाई करो। इस तरह से आप हर एक सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन बैंक है उसका भरपूर फायदा उठा लेते हो। दिक्कत क्या आती है, बच्चे भर तो लेते हैं बुक, ये मेरे से उठाई भी नहीं जा रही, इतनी सारी हैं, सारी मार्केट। मैं गया शॉप पे, मैंने कहा भाई दसवीं के जितने ब्रांड है ना सारी दे दे, तो कुछ यहां रखी है कुछ वहां रखी है। पॉइंट इज कि आप ले तो लेते हो बहुत सारी बुक्स, पर उसको अच्छे से कर नहीं पाते, तो उसको अच्छे से कैसे करना है वो भी मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो इसी तरह से आप सारी की सारी चीजें कर सकते हो। हिंदी इंग्लिश के लिए तो यार एक वीडियो देख लो, एनसीईआरटी पढ़ लो, बहुत होता है, वो तो आपको समझ में आ ही गया है। पॉइंट जो मैंने मेन मेन सब्जेक्ट है वो सारे कवर कर दिए हैं। पॉइंट दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो होती है माइंडसेट। कमेंट अगर नहीं करा तो अभी कर दो और सामने लिख दो, लिख दो अपने बोर्ड के सामने, अपने स्टडी टेबल के सामने कि इस साल लेके आऊंगा। लोग हंसेंगे यार, मैं तुम्हें गारंटी के साथ कहता हूं, लोग बोलेंगे यार यार क्या इसके नहीं आ पाते थे, इसके नहीं आ पाते। जब लेके आ जाओगे ना अपने आप शांत हो जाएंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो लिख दो। अरे पुलिस कोई पकड़ के ले जाएगी कि भाई तूने तो लिखा था 98, तेरे तो 96 आए हैं, चल आजा थाने में चल ले, ऐसा कोई होगा। पर एक बार तुम्हारे सामने दिखता रहेगा तो तुम लड़ोगे तो उनके लिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को समाप्त करते हैं। तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है, आग लगा देनी है। बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं इसी तरह की कोई और शानदार वीडियो में। कमेंट कर दो क्या क्या चीजें चाहिए, उसके लिए आपके चौबीस बटा सात आपके शोभित भैया हाजिर है। बाय बाय, गुड नाइट। जाओ पढ़ लो, अब यूट्यूब बंद कर लो, पढ़ाई कर लो। हाँ, ये बुक्स वगैरह आपको चाहिए होंगी, स्टेशनरी से ले लेना, लिंक चाहिए होगा लिंक में नीचे दे दूंगा, सारे मटेरियल जो है उसके लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। फोड़ के आओ, जाओ, bye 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 bye, मिलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।